नमस्कार प्यारे साथियों, मैं anjeeshmaurya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel expert online classes में। दोस्तों यहां पर हम लोग देखिए आज Transformer स्टार्ट करने वाले हैं। Transformer से जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक बनते हैं सभी को बहुत अच्छे से यहाँ पर कवर कराया जाएगा, तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए अच्छे से देखिए और मैं कोशिश करूँगा कि कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट डिलीवर कर सकूँ। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर, और आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्त में, स्टडी ग्रुप में share करिएगा जरूर। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए Transformer क्या होता है, तो देखिए Transformer एक स्टेटिक डिवाइस होता है। Transformer is a static device which can transfer electric power from one circuit to another circuit without changing in frequency. मतलब Transformer एक स्टेटिक डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिक पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में ट्रांसफर करता है बिना फ्रिक्वेंसी को चेंज किए हुए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट पॉइंट है इसमें कि यह एक स्टेटिक डिवाइस हो, होने की वजह से इसमें किसी भी प्रकार की विंडेज और फ्रिक्शन लॉस नहीं होती है। ठीक है, क्योंकि ये इसमें देखिए कोई रोटेटिंग पार्ट नहीं होता है, इस वजह से हम क्या बोलते हैं Transformer एक स्टेटिक डिवाइस है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है इसमें देखिए, इसीलिए इसकी इफिशियंसी सभी प्रकार की मशीनों से बहुत ज़्यादा होती है। इसकी इफिशियंसी कितनी होती है देखिए 95% से लेकर 98% तक इसकी इफिशियंसी होती है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें देखिए, ordinary transformer electrically isolate and magnetically coupled होती है। जो इलेक्ट्रिक Transformer होती है ये, ये इलेक्ट्रिकली देखिए आइसोलेट होती है, मतलब इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं होता, प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग में इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं होता है। और ये मैग्नेटिकली क्या होती है, कपल्ड होती है, मैग्नेटिकली जुड़ा होता है एक दूसरे से। It work on the principle of mutual induction, यह म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे, सिद्धांत पे कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए, वोल्टेज करंट लेवल चेंज करती है, वोल्टेज और करंट लेवल जो है चेंज करती है, पावर और फ्रिक्वेंसी जो होती है वो कांस्टेंट रहती है। ठीक है, आइए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इसमें देखिए हम लोग इसमें कंस्ट्रक्शन देखते हैं। देखिए कंस्ट्रक्शन क्या, Transformer कंस्ट्रक्शन, तो कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा हम लोग इसमें देखिए कौन कौन से पार्ट होते हैं इसको पढ़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर Transformer के कौन कौन से पार्ट होते हैं इसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट पॉइंट पे। तो देखिए Transformer कौन कौन से, देखिए कंजर्वेटर होता है, ये कंजर्वेटर टैंक होता है, इसमें ऑयल भरा रहता है। क्यों, इसके बाद ये देखिए ब्रीदर लगा होता है कंजर्वेटर और मेन टैंक के बीच में ब्रीदर लगा है। ये बुशिंग होता है, देखिए यहाँ पर ये बुशिंग लगा हुआ है। मेन टैंक जो है ये मेन टैंक है, इसका कोर जो होता है इसके अंदर जो है कवर होता है Transformer का, ये कवर है। और ड्रेन ऑफ के लिए ये एक वेंट लगा होता है जिसको नली हम लोग बोलते हैं। और ये कूलिंग के लिए जो है Transformer में ट्यूब्स लगे होते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए हम लोग इसमें थोड़ा सा यहाँ पर अच्छे देख लीजिए, देखिए क्या क्या होता है, कौन कौन से पार्ट होते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, एक्सप्लोजिव वेंट होते हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन को, एयर को रिलीज करने के लिए जो है इसमें ट्यूब लगे होते हैं। इसके बाद ये देखिए प्राइमरी साइड के टर्मिनल्स हैं और ये जो है ये देखिए सेकेंडरी साइड के टर्मिनल्स हैं। ठीक है, यहाँ पर ये Transformer के कोर हैं, देखिए कोर लगा हुआ है। और ये Transformer के बाइंडिंग्स होते हैं, देखिए ये बाइंडिंग है Transformer के। और यहाँ पर कूलिंग ट्यूब जो होता है, देखिए ये कूलिंग ट्यूब लगे हैं। Transformer का टैंक है, ये पूरा जो है Transformer का टैंक है यहाँ पर।
और इसमें ट्रांसफार्मर टैंक में जो इंसुलेशन ऑयल भरा होता है। इसके बाद देखिए इसमें है बुकल रिले जो है, देखिए ये कंजर्वेटर टैंक होता है, ये कंजर्वेटर टैंक है और ये मेन टैंक है। कंजर्वेटर टैंक और मेन टैंक के बीच में जो है ये लगा होता है बुकल्ज रिले। इसके बाद देखिए यहाँ पर लगा हुआ है ये आपका ब्रीदर है, ठीक है। इन सभी से बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन बनने वाला है, तो हम सभी को क्वेश्चन को देखेंगे। पहले आगे आइए हम लोग यहाँ पर अब थ्योरी देखते हैं। देखिए तो देखिए यहाँ पर कंस्ट्रक्शन क्या है, कंस्ट्रक्शन में ट्रांसफार्मर टैंक होता है। ट्रांसफार्मर टैंक क्या करता है, देखिए पहला नंबर कंस्ट्रक्शन में है ट्रांसफार्मर टैंक, ये मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। ट्रांसफार्मर टैंक जो होता है मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसके बाद ट्रांसफार्मर ऑयल आता है। देखिए ट्रांसफार्मर ऑयल को हम लोग मिनरल ऑयल बोलते हैं। कौन सा ऑयल बोलते हैं? मिनरल ऑयल बोलते हैं। ये पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल का होता है, ठीक है, बना होता है। वर्किंग क्या होता है, देखिए वर्किंग जो होता है कूलिंग प्रोवाइड करता है और इंसुलेशन, इंसुलेशन और कूलिंग प्रोवाइड करता है। सबसे मेन कार्य का होता है वर्क इंसुलेशन प्रोवाइड करता है, उसके बाद सेकेंडरी कूलिंग होता है। इसके बाद कलर क्वेश्चन पूछा जाता है कि ट्रांसफार्मर ऑयल का कलर कैसा होता है, तो देखिए डार्क ब्राउन येलो होता है या डार्क ब्राउन होता है या तो फिर ब्लैक होता है। बुशिंग जो होता है देखिए क्या होता है, बुशिंग एलबी और एचबी साइड के टर्मिनल के आउटपुट देने के लिए हम लोग बुशिंग का यूज करते हैं। ये किसका बना होता है, देखिए पोर्सलिन का होता है, माइका का होता है या पेपर का होता है, ठीक है। इसके बाद इसमें देखिए कंजर्वेटर टैंक, कंजर्वेटर टैंक क्या करता है, to regulate the oil supply of main tank of transformer. Conservator tank होता है ये ट्रांसफार्मर ऑयल, जो ट्रांसफार्मर टैंक होता है उसमें ऑयल को रेगुलेट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं कंजर्वेटर टैंक का। To reduce the oil level, oil level को रिड्यूस करने के लिए हम लोग कंजर्वेटर टैंक का यूज करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए बुकल्ज रिले, देखिए बुकल्ज रिले से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, तो हम लोग बुकल्ज रिले यहाँ पर देखते हैं। देखिए it is used only oil filled transformer. Buchholz relay जो होता है केवल ऑयल फील्ड ट्रांसफार्मर में हम लोग यूज करते हैं। गैस एक्चुएटेड रिले होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से किसमें यूज करते हैं, तो ऑयल फील्ड ट्रांसफार्मर में यूज कर सकते हैं। कैसा ऑपरेटेड रिले होता है बुकल्ज रिले, किस कैसा ऑपरेटेड रिले होता है, तो Buchholz relay gas operated relay होता है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए it installed in main tank and conservator. Main tank और कंजर्वेटर टैंक के बीच में ये लगा होता है। और कितने डिग्री पर क्वेश्चन पूछता है, तो देखिए कितने डिग्री पर, तो दो से लेके आठ डिग्री पर लगा होता है ये। इसके बाद देखिए दो से दो से आठ डिग्री पर क्यों लगाते हैं, तो to reduce the sludge formation, sludge formation को रिड्यूस करने के लिए हम लोग इसको थोड़ा सा तिरछा लगाते हैं, ठीक है, बुकल्ज रिले को। और इसको हम लोग कितने केवीए से ऊपर ट्रांसफार्मर यूज करते हैं, तो 500 केवीए से ऊपर जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें हम लोग इसका यूज करते हैं बुकल्ज रिले का। इसमें देखिए थोड़ा सा इसको दिया गया है, इसको जूम करते हैं फिर इसके बाद दिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पर जो है, देखिए बुकल रिले देखिए क्या है, तो ये मेन देखिए कंजर्वेटर टैंक है और ये मेन टैंक है, ठीक है, ये आपका मेन टैंक लगा हुआ है यहाँ पर। तो मेन टैंक और कंजर्वेटर टैंक के बीच में देखिए यहाँ पर ये बुकल रिले लगा हुआ है। तो बुकल रिले कहाँ लगा होता है, कंजर्वेटर टैंक और मेन टैंक के बीच में लगा होता है। कोर जो होता है देखिए मेन कार्य कोर, कोर किसका बना होता है, तो ये सीआरजीओ का बना होता है, cold rolled grain oriented steel का बना होता है। जो कोर होता है ट्रांसफार्मर का कोर होता है वो cold rolled grain oriented steel का बना होता है। और इसके स्टील का यूज करने से देखिए एडवांटेज क्या है, लो हाई परमिबिलिटी और लो हिस्टेरिसिस लॉस होती है, इस वजह से हम लोग सिलिकॉन स्टील का यूज करते हैं। तो इसमें देखिए कोर को हम लोग लो रिलक्टेंस पाथ प्रोवाइड करने के लिए हम लोग कोर का यूज करते हैं। और इसके बाद देखिए ये सिलिकॉन लिमिनेटेड करते हैं, कोर को हम लोग लिमिनेट करते हैं। कोर को लिमिनेट करने से एडवांटेज ये है कि जो ईडी करंट लॉस होती है वो कम हो जाती है। और ये इसकी थिकनेस कितनी होती है, तो पॉइंट थ्री फाइव से लेके पॉइंट फाइव एम एम तक हम लोग इसकी थिकनेस को साइज रखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए हम लोग देखिए आइए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट इसमें साइज ऑफ कोर होता है। देखिए स्मॉल, अगर स्मॉल ट्रांसफार्मर है तो उसके लिए हम लोग रेक्टेंगुलर साइज यूज करते हैं, जो कोर की कोर होता है वो रेक्टेंगुलर शेप में यूज करते हैं। अगर लार्ज साइज का ट्रांसफार्मर है तो उसमें हम लोग स्टेप्ड सर्कुलर कोर का यूज करते हैं। देखिए ब्रीदर क्या है, ब्रीदर में हम लोग देखते हैं काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है ब्रीदर से, ब्रीदर क्या होता है, इसमें ब्रीदर का वर्क क्या होता है, इसमें कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है, कौन सा जेल यूज किया जाता है, इन सभी को। तो देखिए ब्रीदर जो होता है मेन इसका ब्रीदर कार्य होता है, जो ट्रांसफार्मर होता है ट्रांसफार्मर टैंक में जो ऑयल होता है उसमें मॉइस्चर एब्जॉर्ब ना करे, इस वजह से हम लोग ब्रीदर का यूज करते हैं। तो ब्रीदर में देखिए क्या है कि इसमें जब ब्रीदर में सिलिका जेल यूज करते हैं हम लोग, सिलिका जेल का यूज करते हैं ब्रीदर में, और ये जब मॉइस्चर को मतलब किसी ट्रांसफार्मर ऑयल में मॉइस्चर ना आए उसके लिए जेल का यूज करते हैं। तो देखिए सिलिका क्वेश्चन पूछता है कि सिलिका जेल का कलर कैसा होता है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है तब, मॉइस्चर को मतलब जब नहीं एब्जॉर्ब करता है तब, इसमें जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब नहीं करता है मतलब कि हेल्दी कंडीशन में रहता है, गुड कंडीशन में रहता है, तो कैसा उसका कलर होता है, ब्लू कलर होता है। और जब मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है तो उसका कलर कैसा हो जाता है, पिंक कलर हो जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मॉडर्न सिलिका जेल का कलर कैसा होता है, तो मॉडर्न सिलिका जेल का कलर देखिए व्हाइट कलर होता है। और एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो सिलिका जेल होता है जब मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है तो कैसा हो जाता है, पिंक कलर हो जाता है। इसको हम लोग रीयूज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो देखिए इसको डेढ़ सौ से लेकर दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं, इसके बाद फिर से यह ब्लू कलर में आता है, फिर से हम इसको यूज कर लेते हैं। ठीक है, इतना चीज़ आप लोग ब्रीदर से याद रखिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसफार्मर। तो क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसफार्मर में देखिए क्या है, सिंगल फेज के होते हैं। सिंगल फेज में कौन फेज के आधार पर अगर आप क्लासिफिकेशन करते हैं तो कौन सा सिंगल फेज होते हैं और थ्री फेज ट्रांसफार्मर होते हैं। इसके बाद कंस्ट्रक्शन के आधार पर देखिए कोल कोर टाइप के होते हैं और सेल टाइप के ट्रांसफार्मर होते हैं। यूज के आधार पर आप देखेंगे तो कौन से होते हैं, पावर ट्रांसफार्मर होता है और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है। इसके बाद कूलिंग के आधार पर देखेंगे तो देखिए ऑयल कूलिंग होता है, एयर कूलिंग होता है और वाटर कूलिंग होता है। ठीक है, सर्कुलेशन के आधार पर देखेंगे, देखिए सर्कुलेशन के आधार पर तो नेचुरल कूलिंग होता है और फोर्स कूलिंग होता है। तो कूलिंग देखिए हम लोग थोड़ा सा कूलिंग के बारे में, क्योंकि क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि कौन से कूलिंग कितने केवीए के एमवीए के Transformer यूज करते हैं। तो देखिए A N O N A N मतलब oil natural air natural cooling तीस एमवीए तक के Transformer यूज करते हैं। ऑयल नेचुरल एयर नेचुरल जो कूलिंग होती है वो तीस एमवीए के तक के Transformer यूज करते हैं। इसके बाद ओ एन ए एफ मतलब oil natural air force transformer sixty MVA तक के Transformer यूज करते हैं। ओ एफ ए एफ मतलब ऑयल फोर्स एयर फोर्स जो होता है सिक्सटी एमवीए से एबव के Transformer यूज करते हैं। उसके बाद देखिए ओ एफ डब्ल्यू एफ मतलब ऑयल फोर्स वाटर फोर्स जो है वो हाई एमवीए के Transformer में यूज करते हैं। इसके बाद एयर नेचुरल जो होता है, देखिए air natural dry transformer use करते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन में Transformer होते हैं उसमें यूज करते हैं, लगभग पच्चीस के वी ए से कम वाले Transformer जो होते हैं। और या तो फिर देखिए अप टू 1.5 एमवीए के तक के Transformer में हम लोग oil air air natural use करते हैं। ठीक, इसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखते हैं trans transformer ratio, transformation ratio क्या होता है। तो देखिए Transformer रेशियो जो होता है, देखिए के इक्वल टू क्या होता है, N two by N one equal to V two by V one equal to E two by E one equal to I one by I two होता है Transformer रेशियो। अगर के की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो स्टेप अप Transformer होगा, के की वैल्यू एक से कम है तो स्टेप डाउन Transformer होगा, और के की वैल्यू एक है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोलेशन Transformer बोलते हैं। इसके लिए one is to one transformer भी बोला जाता है। ठीक है, देखिए बाइंडिंग के आधार पर देखते हैं तो बाइंडिंग के आधार पर कौन से होते हैं, टू वाइंडिंग Transformer होते हैं और ऑटो Transformer होते हैं। इंस्ट्रूमेंट के आधार पर देखेंगे, देखिए कौन से होते हैं, सीटी होता है और पीटी होता है, करंट Transformer होता है, पोटेंशियल Transformer होता है। इसके बारे में हम लोग बहुत डिटेल से पढ़ेंगे आगे। फिलहाल देखिए कंस्ट्रक्शन के आधार पर इतने टाइप के Transformer होते हैं। On the basis of connection के आधार पर भी होते हैं, तो उसको हम लोग अभी आगे देखते हैं। देखिए जो सीटी होता है, देखिए स्टेप अप Transformer होता है, और पीटी जो पोटेंशियल Transformer होता है वो स्टेप डाउन होता है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है सीटी के सेकेंडरी में कितना एम्पियर करंट मिलता है, तो सीटी के सेकेंडरी में जो है फाइव एम्पियर का करंट मिलता है। हाई करंट को मेजर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। और सीटी जो होता है देखिए स्टेप अप Transformer होता है। इसके बाद पीटी होता है, देखिए पीटी के सेकेंडरी वोल्टेज कितना होता है, 110 वोल्ट होता है। हाई वोल्टेज को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। स्टेप डाउन Transformer होता है पीटी पोटेंशियल Transformer. इसके बाद देखिए कंस्ट्रक्शन के आधार पर, कंस्ट्रक्शन के आधार पर देखिए कौन कौन से होते हैं। तो कनेक्शन के आधार पर देखिए स्टार डेल्टा होता है, डेल्टा स्टार होता है, इसके बाद डेल्टा डेल्टा होता है, स्टार डेल्टा होता है, स्कॉट कनेक्शन होता है और ओपन डेल्टा होता है। इतना जो है कंस्ट्रक्शन का कनेक्शन के आधार पर होते हैं। देखिए स्टार डेल्टा का यूज कहाँ करते हैं, स्टार स्टार का यूज कहाँ करते हैं, डेल्टा डेल्टा का यूज कहाँ करते हैं, स्टार डेल्टा का यूज कहाँ करते हैं, ये सभी को हम लोग देखेंगे आगे चल के और बहुत अच्छे से यहाँ पर बताएंगे कि कौन सा Transformer कहाँ यूज होता है।
ठीक है, इसके बाद स्क्वाड कनेक्शन होता है, ओपन डेल्टा कनेक्शन होता है। ईएमएफ इक्वेशन कैसे होता है, तो देखिए EMF equation I equal to I M sine omega two होता है, ओमेगा टी होता है, और फ्लक्स जो होता है phi M sine omega T होता है। ठीक है, इंड्यूज ईएमएफ जानते हैं आप लोग, इंड्यूज ईएमएफ क्या होता है, आप coil E equal to minus N into D phi by D T होता है। डी फाई की वैल्यू रख दीजिए यहाँ पर, देखिए तो माइनस एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न होते हैं, ठीक है, माइनस एन और माइनस निगेटिव साइन रिप्रेजेंट करता है लेंज के नियम से। तो यहाँ से फाई की वैल्यू रखिए आप, देखिए phi M sine omega T होता है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए तो माइनस एन फाई जो है बाहर आ जाएगा। देखिए तो N phi M omega sine ninety minus omega T, इसको आप सिंपली देखिए ऐसे लिख सकते हैं, नेगेटिव साइन को हटाइए तो sine omega T minus ninety को हम लोग लिख सकते हैं माइनस ई एम, देखिए माइनस एन ओमेगा फाई को लिख लेंगे हम ई एम, ठीक है, तो ई एम लिख देंगे, उसके बाद sine ninety minus omega T हो जाएगा। यहाँ पे आर एम एस वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए वन पॉइंट वन वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें फॉर्म फैक्टर से, यहाँ पर आपको आर एम एस वैल्यू आ जाएगा point four four point four four five M F into N हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो इंड्यूज ई एम एफ होते हैं कौन सा होता है, तो वो आर एम एस वैल्यू होता है four point four four five F N होता है। ठीक है, और सेकेंडरी क्वेश्चन देखिए ये पूछता है कि ट्रांसफार्मर में जो इंड्यूज ई एम एफ होता है उसमें जो फ्लक्स होता है वो कौन सा फ्लक्स होता है, तो कौन सा होता है, मैक्सिमम फ्लक्स होता है। ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि ट्रांसफार्मर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ट्रांसफार्मर में जो ई एम एफ इंड्यूज होता है उसमें कौन सा फ्लक्स इन्वॉल्व होता है, तो कौन सा फ्लक्स इन्वॉल्व होता है, मैक्सिमम फ्लक्स इन्वॉल्व होता है। ठीक है, देखिए प्राइमरी साइड में इंड्यूज ई एम एफ क्या हो जाएगा, four point four four five F N one हो जाएगा। ठीक है, ऐसे सेकेंडरी साइड में four point four four five F M N two हो जाएगा। यहाँ से E one upon E two equal to N one by N two हो जाएगा। ट्रांसफार्मर में देखिए, ट्रांसफार्मर में फॉलोइंग टर्म कांस्टेंट रहते हैं, जैसे कौन कौन सा देखिए, पावर कांस्टेंट रहता है, फ्रिक्वेंसी कांस्टेंट रहता है, यूजफुल फ्लक्स कांस्टेंट रहता है, ईएमएफ पर टर्न मतलब ई बाई एन जो होता है ये भी कांस्टेंट रहता है। तो क्वेश्चन आपसे अगर कोई पूछता है कि ट्रांसफार्मर में कौन से टर्म कांस्टेंट रहते हैं, तो ट्रांसफार्मर में कौन से टर्म कांस्टेंट रहते हैं, पावर, फ्रिक्वेंसी, फ्लक्स और ईएमएफ पर टर्न, ये सभी कांस्टेंट रहते हैं। इसके बाद देखिए इसमें नेक्स्ट पॉइंट है ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। ट्रांसफार्मर रेशियो जो होता है K equal to N two by N one, K equal to N two by N one, E two by E one, या तो फिर इसी को हम लोग और लिखते हैं इसमें V two by V one equal to I one by I two होता है। इसमें नेक्स्ट पॉइंट आइए हम लोग देखते हैं। इसमें देखिए टर्न रेशियो जो होता है ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का उल्टा जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टर्न रेशियो बोलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट इसमें देखिए लीकेज फ्लक्स होता है, लीकेज फ्लक्स है, इसमें लीकेज फ्लक्स जो है देखिए the part of flux which link with only one winding, मतलब ऐसा फ्लक्स जो केवल एक बाइंडिंग से लिंक करता है उसे हम लोग लीकेज फ्लक्स बोलते हैं। ये किसी भी पावर को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज नहीं किया था, एक तरह से ये मतलब लीकेज फ्लक्स होता है, ये मतलब डिसएडवांटेज है ट्रांसफार्मर में। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट इसमें it take no part in transmission of electric power, यह जो है कोई भी मतलब रोल अदा नहीं करता है पावर को ट्रांसफ़र करने के लिए। Phi one and phi two, phi one one and phi two two, देखिए ये ट्रांसफार्मर है, देखिए यहाँ से जो केवल इस बाइंडिंग में लिंक कर रहा है इसे, देखिए इस बाइंडिंग में केवल एक बाइंडिंग में अगर लिंक कर रहा है तो यहाँ पर ये कौन सा है, फाइव वन वन है। और यहाँ पर देखिए जो सेकेंडरी साइड में बाइंडिंग से लिंक कर रहा है, ये देखिए सेकेंडरी साइड से बाइंडिंग में लिंक कर रहा है, ये जो है फाइव टू टू है। तो यहाँ पर देखिए कौन सा जो है फाइव वन वन और five two two self flux है या लीकेज फ्लक्स होता है, और फाइव टू वन टू जो है देखिए फाइव वन टू मतलब पहली बाइंडिंग में भी लिंक कर रहा है और सेकेंडरी बाइंडिंग में भी लिंक कर रहा है। यहाँ से देखिए यहाँ पर ये जो है देखिए ये कोर पे जो है कॉमन मैग्नेटिक कोर पर जो है ये रोटेट कर रहा है, ये होता है फाइव वन टू, ठीक है। तो यहाँ से देखिए फाइव वन टू जो है ये म्यूचुअल फ्लक्स या यूजफुल फ्लक्स बोलते हैं, जो मेन मतलब रोल अदा करता है फ्लक्स को पावर को ट्रांसफर करने के लिए। देखिए लीकेज फ्लक्स होता है, लीकेज फ्लक्स को रिड्यूस करने के लिए कुछ मेथड हैं, हम उसको देखते हैं। जैसे देखिए क्या है इसमें method of reducing leakage flux, leakage flux को रिड्यूस करने के मेथड है। देखिए दोनों बाइंडिंग को कॉमन लिम्ब पर बाउंड करते हैं। देखिए इसमें लिम्ब जो है देखिए ये आपका लिम्ब होता है, तो इसमें क्या है देखिए इस पर कर रहा है कि दोनों बाइंडिंग को एक ही लिम्ब पर क्या करें, बाइंडिंग करते हैं, बाउंड करते हैं, लपेटते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए कोर टाइप का ट्रांसफार्मर जो होता है इसमें पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि लिम्ब जो होते हैं अलग अलग होते हैं। तो यहाँ और सेल टाइप में देखिए यही रीजन है कि कोर टाइप में जो है ज़्यादा लीकेज फ्लक्स होता है। इसके बाद सेकंड पॉइंट है देखिए कपलिंग कोफिशिएंट को बढ़ाकर, अगर कपलिंग कोफिशिएंट को हम लोग बढ़ा देते हैं तो लीकेज फ्लक्स जो है वो कम हो जाता है। परफेक्ट कपलिंग के लिए क्या होता है देखिए के बराबर वन रखते हैं। इसके बाद हाई परमेबिलिटी के कोर का यूज करके हम लोग यूज करते हैं। देखिए इसमें के की वैल्यू जो होती है देखिए अगर एक से जो है पॉइंट फाइव से लेके एक के बीच में है तो टाइटली कपल्ड होता है, अगर जीरो से लेके पॉइंट फाइव तक होता है तो लूजली कपल्ड होता है, और के बराबर जीरो होता है तो नो कपलिंग होती है, मतलब कि प्राइमरी और सेकेंडरी बाइंडिंग में कपलिंग नहीं होती है। देखिए difference between core type transformer and shell type transformer, core type और सेल टाइप में क्या डिफरेंस है इसको हम लोग देखते हैं यहाँ पर। देखिए तो जो कोर टाइप का ट्रांसफार्मर होता है और इसमें क्या है देखिए इसमें टू लिम्ब होते हैं, कोर टाइप में दो लिम्ब होते हैं। क्योंकि देखिए ट्रांसफार्मर सेल टाइप ट्रांसफार्मर कैसा होता है कोर टाइप का, तो कोर टाइप ट्रांसफार्मर इस टाइप से रहता है। यहाँ पर एक बाइंडिंग करते हैं, यहाँ पर ये, तो इसमें दो लिम्ब होते हैं, ठीक है। सेल टाइप में कितने होते हैं देखिए सेल टाइप में जो है देखिए यहाँ पर तीन लिम्ब होते हैं। देखिए सेल टाइप में कितने लिम्ब होते हैं, तीन लिम्ब होते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर एक लिम्ब ये है, सेकंड दूसरा वाला लिम्ब ये है और थर्ड लिम्ब ये है। देखिए तो सेल टाइप में कितने, तीन लिम्ब होते हैं। कोर टाइप में देखिए क्या है कि कोर टाइप में सिंगल मैग्नेटिक सर्किट होती है, जो मैग्नेटिक पाथ होती है वो सिंगल होती है, जबकि सेल टाइप में जो मैग्नेटिक पाथ होती है देखिए वो कितनी होती है, दो मैग्नेटिक पाथ होती है। एक देखिए इस साइड से आती है ऐसे और दूसरा वाला जो होती है देखिए इस साइड से आती है, ठीक है, तो इसमें दो मैग्नेटिक पाथ होते हैं। इसके बाद थर्ड में देखिए, थर्ड अब आप इसमें core is surrounded by winding. Core type में जो होती है बाइंडिंग क्या होती है, कोर को सराउंडेड रखती है, जबकि सेल टाइप में क्या होता है देखिए winding is surrounded by core, जो बाइंडिंग होती है कोर इसको सराउंडेड रखता है। थर्ड टाइप में देखिए, थर्ड में इसमें फोर्थ आप है less core loss, less core and more copper loss. जो सेल टाइप होता है, कोर टाइप होता है, कोर टाइप में कोर लॉस जो होता है और कम होता है और कॉपर लॉस जो होता है वो ज़्यादा होता है। जबकि सेल टाइप में जो होता है देखिए सेल टाइप में मोर कोर लॉस होता है, कोर लॉस ज़्यादा होता है, कॉपर लॉस जो है वो कम होता है, ठीक है। आयरन लॉस जो होता है कम होता है, कॉपर लॉस जो वो ज़्यादा होता है कोर टाइप में। और सेल टाइप में क्या होता है, आयरन लॉस ज़्यादा होता है, कॉपर लॉस कम होता है। कोर टाइप में देखिए क्या होता है, लेस मेंटेनेंस, मेंटेनेंस कम करने की आवश्यकता होती है, सस्ता होता है कोर टाइप का। सेल टाइप का जो होता है देखिए मोर मेंटेनेंस होता है, कॉस्टली होता है। सेल टाइप जो कोर टाइप होता है देखिए कोर टाइप में लीकेज रिएक्टेंस जो होता है कम होता है, लीकेज फ्लक्स कम होता है, इस वजह से जो है लीकेज फ्लक्स ज़्यादा होता है, इस वजह से जो है लीकेज रिएक्टेंस जो है वो ज़्यादा होता है कोर टाइप में। सेल टाइप जो होता है देखिए सेल टाइप में क्या होता है, लीकेज फ्लक्स कम होता है, इस वजह से लीकेज रिएक्टेंस कम होता है, वोल्टेज ड्रॉप कम होता है। पुअर वोल्टेज रेगुलेशन होता है किसमें, कोर टाइप में पुअर वोल्टेज रेगुलेशन होता है। और सेल टाइप में जो है वो कैसा होता है देखिए गुड वोल्टेज रेगुलेशन होता है। हाई वोल्टेज इसमें जो है देखिए कोर टाइप में जो है हाई वोल्टेज के लिए यूज करते हैं और कंसेंट्रिक वाइंडिंग का यूज किया जाता है, जबकि सेल टाइप जो होता है लो वोल्टेज के लिए और सैंडविच वाइंडिंग का यूज किया जाता है। इंसुलेशन के लिए स्पेस जो होता है ज़्यादा होता है कोर टाइप में और सेल टाइप जो होता है इंसुलेशन के लिए स्पेस कम होता है, ठीक है। इतना आप लोग ध्यान रखिए कोर टाइप और सेल टाइप में डिफरेंस। पावर ट्रांसफार्मर और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में डिफरेंस देखिए क्या है। पावर ट्रांसफार्मर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो होता है देखिए सात सौ के वी ए तक तक होता है। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो होते हैं सात सौ के वी ए या पाँच सौ के वी ए तक भी दिया रहता है, उसको डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर बोलते हैं। और ट्रां-, पावर ट्रांसफार्मर जो होता है एक एम वी ए से एबव जो होते हैं वो पावर ट्रांसफार्मर होते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो होता है पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और पावर ट्रांसफार्मर पावर को ट्रांसमिट करते हैं।
Power distribution transformer directly connected to load होते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन Transformer तो लोड से डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं, और पावर Transformer जो होता है not directly connected to load, ठीक है। वेरिएबल लोड के लिए डिस्ट्रीब्यूशन Transformer जो होता है वेरिएबल लोड के लिए हम लोग चलाते हैं, और पावर Transformer जो होता है वो फिक्स लोड के लिए हम लोग यूज करते हैं। Less load condition not switched off, मतलब अगर लोड कम होता है डिस्ट्रीब्यूशन Transformer को हम लोग स्विच ऑफ करके नहीं रखते हैं, लेकिन पावर Transformer जो होता है उसको हम लोग स्विच ऑफ करके रख सकते हैं, मतलब बंद करके रख सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन Transformer जो होता है देखिए मैक्सिमम एफिशिएंसी जो है फिफ्टी परसेंट लोड पर या हाफ लोड पर दिया जाता है, मैक्सिमम एफिशिएंसी देती है, ठीक है। पावर Transformer जो होता है नियर टू फुल लोड पर मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलती है, और ऑलमोस्ट हम लोग पावर Transformer को नियर टू फुल लोड ही ऑपरेट करते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट है इसमें स्पेसिफिक वेट जो होता है देखिए इसका हायर होता है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन Transformer का जो होता है स्पेसिफिक वेट ज़्यादा होता है, साइज बड़ा होता है अगर सेम रेटिंग का दोनों लेते हैं तो, और पावर Transformer जो होता है स्पेसिफिक वेट लोअर होता है। ऑल डे एफिशिएंसी होता है डिस्ट्रीब्यूशन Transformer में, ऑल डे एफिशिएंसी होता है क्योंकि ये ट्वेंटी फोर आवर तक चलने वाला Transformer होता है, जबकि जो पावर Transformer होता है वो फुल लोड एफिशिएंसी होती है इसमें। फॉर सेम रेटिंग के लिए distribution transformer has greater size, जो अगर आप लोग देखेंगे कि सेम रेटिंग का बनाया जाए, जैसे एक, एक एम बी ए का Transformer बनाया जाए पावर Transformer का और एक एम बी ए का Transformer बनाया जाए डिस्ट्रीब्यूशन को, तो डिस्ट्रीब्यूशन जो Transformer होगा उसकी साइज ज़्यादा होगी, ठीक है। यहाँ से इतना हम लोग क्वेश्चन देखें, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या है, थोड़ा सा हम लोग हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इसका पीडीएफ जो है देखिए Telegram channel पे अपलोड कर दी जाएगी, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए पीडीएफ को। Thank you, thank you so much for watching my video.